हाय फ्रेंड्स और बात करेंगे बुंडेसलीगा फुटबॉल की। देखिए इंटरनेशनल ब्रेक हो गया न्यू ईयर हो गया और सबके और विंटर्स ब्रेक ये सब आपको विंटर्स ब्रेक बुंडेसलीगा में मिलेगा तो उसके बाद से अब टीम्स जो है वो तैयार हैं और ये जो मैच है ये बोरुसिया डॉर्टमुंड है जो नंबर सेकंड टीम है और फ्रैंकफर्ट नंबर सिक्स टीम के बीच में है। लेकिन <coughs> मैं आपको ये ज़रा बता दूँ कि फॉर्म वाइज फ्रैंकफर्ट बहुत अच्छा खेल रहा है और डॉर्टमुंड स्ट्रगल कर रहा है। तो ये आपको मिसलीडिंग जो रैंकिंग है वो उससे जज नहीं करना चाहिए क्योंकि जो फ्रैंकफर्ट है वो लास्ट के सात में से छः गेम जीता है, बहुत अच्छा 2021 उन्होंने फिनिश किया और वहीं पर जो डॉर्टमुंड है उन्होंने स्ट्रगल किया है। तो देखिए अगर आप बात करें टीम की और कैसे क्या फॉर्म है तो बोरुसिया डॉर्टमुंड ने लास्ट के छः मैचेस में तीन गेम जीते हैं, दो गेम ड्रॉ किए हैं, दो गेम हारे और एक गेम ड्रॉ किए है। और फ्रैंकफर्ट ने लास्ट के छः, जैसे मैंने बताया सात गेम्स में से छः गेम जीते हैं। तो देखिए अगर आप प्लेयर्स की बात करें कि क्या कौन कौन से प्लेयर्स अवेलेबल नहीं है, देखिए कोविड का बहुत बड़ी प्रॉब्लम इस समय पूरे वर्ल्ड में है। तो जो लिंडस्ट्रॉम है वो इतने ख़तरनाक प्लेयर है, वो अवेलेबल नहीं है इस मैच के लिए because of Covid. तो ये एक बहुत बड़ा एक ब्लो रहेगा। हालांकि होम टीम के पास बहुत अच्छे टैलेंटेड प्लेयर्स भी हैं। तो ये एक एक ये मैंने आपको अपडेट दे रहा था। ऊपर से डैनी डी कोस्टा भी अवेलेबल नहीं रहेंगे because of Covid और उसके अलावा जेंस पीटर हॉग और क्रिस्टोफर लेंस ये प्लेयर्स भी नहीं रहेंगे, तो आप उनको इनको कंसिडर ना करें। वहीं पर आप डॉर्टमुंड की बात करें तो डैन एक्सल जागाडू जो हैं वो भी नहीं रहेंगे because again उनको भी अनफॉर्चुनेटली कोविड का ही प्रॉब्लम है, तो आप उनको भी कंसिडर ना करें। उसके अलावा कुछ कुछ प्लेयर्स हैं जो ऑलरेडी लॉन्ग लिस्ट हैं वो अवेलेबल नहीं रहेंगे, तो आपको थोड़ा सा देखना पड़ेगा कि लाइनअप्स जो होंगे वो कैसे हो सकते हैं। अब देखिए आपके मैनुअल अकांजी जो हैं ये भी अवेलेबल नहीं है, ये साइड लाइन में है। और थोड़ा मैट हमल्स की भी थोड़ा सा अभी श्योर नहीं है, भले 82% लोगों ने लिया क्योंकि उनको भी कोल्ड था, तो शायद हो सकता है कि वो वापसी करें या ना करें, let's see. उसके अलावा ग्रेगोर कोबेल जो इनके फर्स्ट चॉइस कीपर है वो भी अवेलेबल मोस्ट लाइकली नहीं होंगे, तो उनकी जगह पे बुर्की स्टार्ट कर सकते हैं। देखिए सबसे बड़ा एक और जो ब्लो है वो मार्कोस रियोस का, यहाँ पर 87% लोगों ने ले रखा है, तो वो भी इस गेम का हिस्सा नहीं होंगे मोस्ट लाइकली। वहीं पर मोकोको भी नहीं होंगे और रेना भी नहीं होंगे because of injury things. तो चलिए अब हम बताते हैं हमने कौन से प्लेयर्स लिए। देखिए एरिक हालैंड तो वर्ल्ड क्लास प्लेयर हैं। अब देखना पड़ेगा डॉर्टमंड में वो कॉन्ट्रैक्ट आगे साइन करते हैं कि नहीं करते हैं। दस मैचेस में तेरह गोल किए, पाँच असिस्ट किए, इनके बारे में और बात करने की ज़रूरत नहीं है, ये वर्ल्ड क्लास प्लेयर ऑलरेडी है। वहीं पर इस सीज़न में नेदरलैंड के लिए इम्प्रेस किया था यूरो कप में डोनियल मैलिन को। इनका लिवरपूल मैनचेस्टर यूनाइटेड से भी नाम जुड़ा था, लेकिन इन्होंने डॉर्टमंड में ट्रांसफ़र लिया था। तीन गोल किए अभी हम इनको नहीं ले रहे हैं क्योंकि हमें लगता है कि फ्रैंकफर्ट के प्लेयर्स को भी हम देख सकते हैं, तो यहाँ पर ट्रिकी रहेगा जब तक लाइनअप अनाउंस नहीं होंगे हम कुछ कह नहीं सकते। वहीं पर थॉर्गन हज़ार्ड भी खेल सकते हैं, ये एडन हज़ार के भाई हैं। दो मैच दो गोल किए इन्होंने छः मैच स्टार्ट्स में, बारह गेम टोटल खेले हैं, तो ये एक प्लेयर हैं जिनको आप सोच सकते हैं। हालांकि जो हमने सेलेक्ट किया है वो इतना फेमस वर्ड नहीं हो सकता, लेकिन थोड़ा रिस्क आपको लेना चाहिए अगर आपको लगता है कि आपके प्लेयर्स अच्छे हैं तो। यहाँ पर हमने बोरे को लिया है because Rafale बोरे ने चार गोल तीन असिस्ट किए हैं, जो कि एक बहुत अच्छा है। और यहाँ पर हमने पेसेंशिया को लिया, देखिए ये आगे खेलेंगे, ये आगे खेलेंगे क्योंकि इन्होंने दो गोल किए भले सात मैचेस में, लेकिन हम देखते हैं हम इनको लें कि हम थॉर्गन या मेलेन में से एक लें, ये हम लाइनअप अनाउंस होने के बाद लेंगे। लेकिन एज ऑफ now हमने पेसेंशिया को लिया, इवन दो उनका माइनस टेन हो गया था, वो आपको दिख सकता है। <coughs> यहीं पर क्योंकि मार्कस रियोस नहीं है तो जूलियस ब्रांड बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर बनेंगे, और ये वैसे भी बहुत अच्छे प्लेयर हैं, अटैकिंग मिडफील्डर है, पाँच गोल चार असिस्ट इन्होंने किए हैं, जर्मनी के वर्ल्ड क्लास प्लेयर है, ज़रूर लीजिए। जूड बेलिंगम इंग्लिश इंटरनेशनल, बहुत बड़े बड़े क्लब से इनका भी नाम आ रहा है, one of the highest paid player होंगे ट्रांसफ़र फीस के हिसाब से। अगर ये कहीं ट्रांसफ़र लेंगे, अट्ठारह वर्ष के ही हैं, पंद्रह मैचेस में दो गोल पाँच असिस्ट किए हैं, ज़रूर इनको लीजिए। वहीं पर कई लोगों ने कमाडा लिया, हमें कमाडा अभी नहीं लिया क्योंकि हमें बहुत अच्छे स्टैट्स नहीं लगे। हालांकि <coughs> कुछ भी कह पाना मुश्किल है क्योंकि उन्होंने तेरह स्टार्ट्स में एक गोल एक असिस्ट किया है। वहीं पर कॉस्टेज और सौ, कॉस्टेज ने तीन गोल छः असिस्ट किए हैं पंद्रह मैचेस में, सौ ने दो गोल तीन असिस्ट किए सत्रह मैचेस में। हमें लगता है ये बेटर रिटर्न आपके लिए हो सकता है। डिफेंडर्स में देखिए मैंने आपको बताया कि कई सारे लोग अभी अवेलेबल नहीं है। वहीं पर हमने गुरेरो और मोनियर को लिया, देखिए दोनों अटैकिंग डिफेंडर्स हैं, आपने इनका कभी भी गेम फॉलो किया हो तो। गरेरो ने सिर्फ सात मैचेस स्टार्ट किए जिसमें तीन गोल दो असिस्ट किए हैं, जो कि एक धमाकेदार परफॉर्मेंस है। इंजरी के कारण बहुत टाइम ये ज़्यादा नहीं खेले हैं। वहीं पर म्यूनियर जो है बेल्जियम इंटरनेशनल तीस वर्षीय, इन्होंने चौदह मैचेस में तीन असिस्ट किया, प्लेयर बहुत अच्छे हैं। वहीं पर एंडिका हमने लिया है होम टीम के प्लेयर को, क्योंकि उन्होंने पंद्रह मैचेस में दो गोल दो असिस्ट किए हैं। देखिए ये अभी हमने टीम बनाई है और मैं आपको बता रहा हूँ कि इस टीम में हम चेंजेस कर सकते हैं। हमें लगता है कि यहाँ पर फ्रैंकफर्ट स्लाइटली फेवरेट है, जो कि चौंकाने वाली बात है, लेकिन हमें लगता है जो उनकी फॉर्म साल से पहले थी वो बहुत अच्छी थी, और हम इस मैच में थ्री टू फ्रैंकफर्ट के फ्रैंकफर्ट के पक्ष में अपना वर्डिक्ट देते हैं। तो thank you so much, all the best, और बाकी Dream11 टीम्स के लिए भी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।